हेलो फ्रेंड्स मेरे चैनल प्यार कतरका में आप सबी का स्वागत है आज मैं बनाऊंगी ब्रेड पॉप्सिकल्स ये बहुत ही आसानी से बन जाने वारा डिजर्ट है बच्चों की पाटी के लिए तो ये बहुत ही अच्छा है अगर आपको मेरे वीडियो पसंद आए तो इसको लाइक कीजिएगा दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा कॉमेंट्स कीजिएगा और मेरे चैनल प्यार कतरका को सब्सक्राइब कीजिएगा सब्सक्रिप्शन बिलकुल फ्री है बेल आइकम को भी प्रेस कीजिएगा इससे मेरा आने वाला हर वीडियो आपको तुरंथ ही मिल जाएगा मैं हर रोज एक वीडियो डालती हूँ तो आईए शुरू करते हैं आज की रेसिपी ब्रेड पॉपसिकल्स ब्रेड पॉप्सिकल्स बनाने के लिए मैंने सेवन पीस ब्राउन ब्रेड के लिए हैं आप ये वाइड ब्रेड से भी बना सकते हैं अब इनको मैं चोटे-चोटे टुकडे तोड Ke मिकसी में फाइन पाउडर बना लूँगी मैं इनको दो बारी में ग्राइंड करूँगी यह देखिए सभी ब्रेड्स को मैंने मिक्सी में अच्छी तरह से ग्राइंड कर लिया है अब इसमें मैं दो टेबल स्पून मेल्टीट बटर डाल रही हूँ ब्रेड को बटर के साथ अच्छी तरह से मिला लूँगी अब इसमें मैं दो टेबल स्पून न्यूटेला डाल रही हूँ आप चाहें तो इसमें चॉकलेट गनाश भी डाल सकते हैं थ्री टी स्पून मैंने इसमें पिसी हुई चिनी डाली है सबको अच्छी तरह से मिला के डो बना लूँगी इसका हमें बहुत सक्त डो ही बनाना है यह देखिए अब इसके इतने बड़े-बड़े बॉल्स बना लूँगी बॉल्स को अच्छी तरह से दबा-दबा के टाइट बनाएं यह देखिए इसी तरह सारी बॉल्स बना लूँगी सभी बॉल्स बन गए हैं अब आगे की तयारी करूँगी ब्रेट पॉप्सिकल्स के लिए अब मुझे चॉकलेट मेल्ट करनी है ये मैंने डाक चॉकलेट लिए डाक चॉकलेट को डबल बॉयलर पे मेल्ट करूँगी नीचे वाले बरतन में पानी डाल लें कर रही हूँ ये देखिए चॉकलेट मेल्ट होने लग गई है अब आगे की तयारी करूँगी ये देखिए ये मेरे पास बॉडन स्कुवर्स हैं इन में मैं लॉली पॉप बनाऊंगी लॉली पॉप की प्लास्टिक की स्टिक्स भी आती हैं अगर आपके पास वो एविलेबिल हैं तो वो ले सकते हैं इसको चॉकलेट में डिप करूँगी और ये देखिए इसके अंदर प्रेस कर दूँगी एक बार इसको बाहर निकालूँगी ये जो चॉकलेट है वापस इसको होल पे करके वापस प्रेस कर दूँगी इस तरह से चॉकलेट अंदर चली जाएगी और हमारी स्टिक को जमने के बाद होल्ड करेगी इसी तरह सारे बाल्स तयार कर दूँगी सभी बाल्स में स्टिक लग गई हैं अब मैं इनको 15 मिनिट के लिए इस तरह से चॉकलेट को उसके उपर से गिरने देंगे हाथ से जबरदस्ती नहीं जाड़ेंगे यह देखिए इस तरीके से यह मेरे पास 4 तरह के चॉकलेट के यह ग्रैन्विल्स हैं डिजाइन वाले यह मैं इसके उपर लगाऊंगी आपके पास जो भी एविलेबल हो वो ही लगा सकते हैं चॉकलेट जल्दी जल्दी से सूख जाती है इसलिए हमें यह फास्ट फास लगाने पड़ेंगे इसको ग्लास में ऐसे लगा दूँगी इसी तरह दूसरे को भी डिप करूँगी अब यह दूसरे वाला इसके उपर डाल रही हूँ यह देखिए इसी तरह पाकी के भी ब्रेड पॉप्सिकल्स तयार कर लूँगी लीजिये बन के तयार है हमारे बहुत ही खूपसूरत ब्रेड पॉप्सिकल्स जो बनाने में बहुत ही आसान है खाने में टेस्टी और देखने में खूपसूरत बच्चे इनको देखते ही खुश हो जाएंगे, इनको प्यार से बनाईए, प्यार से खिलाईए अगर आपको मेरे वीडियो पसंद आया है तो इसको लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, फामिन्स कीजिएगा और मेरे चैनल प्यार कतरका को सब्सक्राइब कीजिएगा थैंक यू, बाई बाई, नमस्ते